स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों इस वक्त हमारे पास निवेश करने का एक ज़बरदस्त मौका है, वो भी mutual fund plan के अंदर SIP के थ्रू। यहाँ पर आपको लाखों रुपए निवेश करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप अगर 3000 रुपये मंथली सारी सेविंग करके बचाते हैं और इसे निवेश करते हैं तो यहाँ पर आप इसी से 1.5 करोड़ रुपए का फंड या फिर 1 करोड़ रुपए का फंड आप बनाना चाहते हैं तो अगले कुछ साल के बाद आपको ये फंड मिल सकता है। क्योंकि बजट के बाद मार्केट में एक बड़े करेक्शन की उम्मीद थी जो कि नहीं आया है। मार्केट में एक प्रेशर ज़रूर है इस वीक में, लेकिन यहाँ से मार्केट में एक शानदार रिकवरी भी आपको मिल सकती है। अगर एक रैली मिलती है मार्केट में आने वाले टाइम में तो यहाँ पर आप अपने पैसे को निवेश करके उसका बेनिफिट ले सकते हैं। और दोस्तों म्यूचुअल फंड्स के अंदर अगर आप SIP यानी कि सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के थ्रू निवेश करते हैं तो यहाँ पर आपको लगातार एक रिटर्न काफ़ी बेहतर मिल सकता है और SIP में पैसे पर रिस्क भी कम हो जाता है, क्योंकि अगर आप पैसे निवेश करते हैं SIP के थ्रू और मार्केट में कोई करेक्शन आता है तो आपको कम प्राइस के हिसाब से भी यूनिट मिल जाती हैं और जो यूनिट आपको पहले हाई प्राइस से मिल चुकी हैं वो एवरेज होती रहती हैं। इससे लॉन्ग टाइम में आपको SIP के थ्रू पैसे निवेश करने से काफ़ी अच्छे बेनिफिट मिल जाते हैं और अगर रिटर्न की बात की जाए तो वो भी हमें काफ़ी ज़बरदस्त मिलता है। लेकिन दोस्तों जब निवेश करने की बात आती है वो भी म्यूचुअल फंड्स के अंदर, तो हमेशा हमारा ये टारगेट रहता है कि हम किसी ऐसे फंड के अंदर पैसे को निवेश करें जहां पर रिस्क थोड़ा बहुत ज़रूर हो पैसे पर, लेकिन हमें रिटर्न काफ़ी बेहतर मिल जाए। पिछले 10-12 साल की अगर हम बात करते हैं म्यूचुअल फंड्स की तो यहाँ पर हमें काफ़ी ज़बरदस्त बेनिफिट मिले भी हैं। कंपाउंड रिटर्न बैंक एफडी के मुकाबले 6 से 7 गुना ज़्यादा भी मिला है। और दोस्तों अगर हम आज भी म्यूचुअल फंड के अंदर पैसे को निवेश करते हैं SIP के थ्रू तो हम कम पैसे से भी एक बड़ा फंड बना सकते हैं, क्योंकि जब हमारे पास ज़्यादा पैसे नहीं होते हैं तो हम ये सोचते हैं कि जब पैसे आएंगे तब हम एक निवेश प्लान करेंगे, लेकिन यहीं आप गलती कर बैठते हैं। दोस्तों अब से 10 साल पहले जिन लोगों ने म्यूचुअल फंड के अंदर पैसे को निवेश किया, आज 10 साल के बाद अगर आप उनका पोर्टफोलियो देखेंगे तो बहुत सारे लोगों ने करोड़पति तक बनने का सफर तय किया है, और वो भी पिछले 10 साल के अंदर। और दोस्तों यहाँ से भी मार्केट में आपको लगातार एक रिटर्न बेहतर मिल सकता है और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि 10 साल पहले लोग म्यूचुअल फंड्स के अंदर पैसे को निवेश करने से बचते थे, उन्हें लगता था कि यहाँ पर रिस्क ज़्यादा है। लेकिन दोस्तों अगर हम करंट टाइम की बात करें तो यहाँ पर लोगों का रुझान म्यूचुअल फंड्स की तरफ काफ़ी ज़्यादा हुआ है और म्यूचुअल फंड्स का कुल एयूएम भी अब बढ़कर 50 लाख करोड़ रुपए पार कर चुका है और लगातार दोस्तों ये बढ़ रहा है। इससे हमें एक बात समझ आती है कि यहाँ पर अगर हम पैसे को निवेश करते हैं तो म्यूचुअल फंड से हम एक बेहतरीन फंड बना सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप जॉब करते हैं या फिर कोई बिजनेस करते हैं तो उससे अगर आप मंथली 3000 रुपये की सेविंग करते हैं, और ये कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है, और इस पैसे को ही अगर आप लगातार निवेश करते हैं तो अगले 12-13 साल के अंदर भी 1 करोड़ रुपए तक आप फंड बना सकते हैं। या फिर इससे थोड़े से ज़्यादा टाइम आप पैसे निवेश करते हैं तो यहाँ से आप बहुत ज़्यादा बड़ा फंड भी बना सकते हैं। लेकिन उसके लिए यहाँ पर आपको ये देखना होगा कि जिस mutual fund plan के अंदर आप पैसे को निवेश कर रहे हैं वो फंड कैसा है, उसका पोर्टफोलियो कैसा है, फंड के अंदर किस तरह से आपको निवेश करना है, रिस्क कितना है, ये सारी चीज़ अगर आप समझते हैं एक बेहतरीन फंड के अंदर, तभी आप निवेश करके एक अच्छा रिटर्न पा सकते हैं।
तो एक एक करके हम इन सारी डिटेल्स को भी चेक करेंगे और टाटा का जो फंड हम लेकर आए हैं आपके लिए SIP के लिए, उसकी पूरी डिटेल समझने के बाद कैलकुलेशन करके देखेंगे कि अगर आप 3000 रुपये मंथली SIP करते हैं तो ईयर वाइज आप कितने टाइम में एक से डेढ़ करोड़ रुपए का फंड बना सकते हैं। दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो सबसे पहले बात करते हैं फंड की। फंड है टाटा का Nifty mid cap 150 momentum 50 index fund. दोस्तों, अगर रिटर्न की बात की जाए तो ये फंड ज़्यादा पुराना नहीं है, दो साल पहले इस फंड का एनएफओ आया था, तब से लेकर अब तक की अगर हम बात करें तो फंड ने रिटर्न काफ़ी ज़बरदस्त दिया है 42% का। और दोस्तों ये कंपाउंड रिटर्न है, जबकि एक साल में रिटर्न है 66%, लास्ट सिक्स मंथ में रिटर्न 23%। यानी कि दोस्तों Tata Nifty mid cap 150 momentum 50 index fund के अंदर यहाँ पर 50 कंपनी शामिल है पोर्टफोलियो के अंदर, और वो भी मिड कैप इंडेक्स के अंदर जो 150 कंपनी है उनमें से ही। और दोस्तों ये ऐसी कंपनी है जिन्होंने लगातार हमें काफ़ी बेहतर रिटर्न दिया है और यहाँ से भी इन कंपनीज में हमें बेहतरीन परफॉर्मेंस मिल सकती है। अब दोस्तों यहाँ पर रिटर्न अभी बहुत ज़्यादा है, यानी कि 42% का, लेकिन हम यहाँ पर रिटर्न एक्सपेक्ट करते हैं सिर्फ 29% का। अगर हम यहाँ पर पैसे को निवेश करते हैं तीन हज़ार रुपये मंथली को छः साल के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों हम कुल मिलाकर दो लाख सोलह हज़ार रुपये का निवेश करके पाँच लाख बयासी हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे। इसमें तीन लाख छियासठ हज़ार का रिटर्न हमें मिल जाएगा। लेकिन अगर हम निवेश करते हैं दोस्तों यहाँ पर बारह साल तक इस SIP के थ्रू, तो कुल मिलाकर चार लाख बत्तीस हज़ार रुपये का निवेश करके हम अड़तीस लाख बत्तीस हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे। इसमें चौंतीस लाख का रिटर्न होगा। लेकिन अगर हम यहाँ पर अब पैसे को निवेश करते हैं दोस्तों सिर्फ यहाँ पर सत्रह साल तक, तो सत्रह साल के अंदर इस तीन हज़ार रुपये मंथली निवेश करते रहने से हमारा कुल निवेश यहाँ पर होगा छः लाख बारह हज़ार रुपये का। लेकिन इससे ही हमारे पास एक करोड़ चौंसठ लाख रुपए तक फंड बन सकता है। इसमें एक करोड़ अट्ठावन लाख का रिटर्न होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जिन हम कंपनीज की बात कर रहे थे यानी पोर्टफोलियो की, उसमें पचास दमदार कंपनी शामिल हैं जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। इसमें R E C limited, power finance corporation, Aurobindo pharma, Bharat heavy electrical, Lupin, Indian railway finance corporation, Jindal steel and steel, Polycab India, supreme industry. यानी कि यहाँ पर दोस्तों ये पचास एक से एक धाकड़ कंपनी है जिसमें फंड के पैसे को निवेश किया गया है और इन कंपनीज में हमें फ्यूचर में भी रिटर्न काफ़ी बेहतर मिल सकते हैं। फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर फंड का सबसे ज़्यादा 24% पैसा, हेल्थ केयर सेक्टर के अंदर 17%, अदर सेक्टर की कंपनीज में 13%, कैपिटल गुड्स के अंदर 11%, कंस्ट्रक्शन, मेटल माइनिंग, केमिकल और ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर फंड के ज़्यादातर पैसे को निवेश किया गया है। और दोस्तों इस फंड में हमें आगे भी काफ़ी बेहतरीन रिटर्न मिल सकता है। दोस्तों फंड की एनएवी नेट एसेट वैल्यू की बात करते हैं तो इसका प्राइस है एटीन रुपीज़ सेवेंटी सिक्स पैसे। यानी कि हम SIP के थ्रू जो भी पैसा निवेश करते हैं तो यहाँ पर ये प्राइस काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि मार्केट के अंदर अगर मानते हैं कोई करेक्शन आता है और एनएवी का प्राइस कम हो जाता है और आपकी SIP का जो भी डेट है उस डेट को आपके पैसे डिडक्ट होते हैं, तो फिर आपको कम प्राइस के हिसाब से भी यूनिट मिल जाती हैं। यानी कि यहाँ पर मंथली बेसिस पर जो भी एनएवी का प्राइस होगा इसके हिसाब से आपको यूनिट मिलती रहती हैं और इसी पर आप प्रॉफिट या लॉस को ट्रैक कर सकते हैं। अभी फंड का यूएम कम है, सिर्फ 400 करोड़ रुपए का, लेकिन दोस्तों जैसे जैसे इस फंड का यूएम बढ़ेगा वैसे वैसे इस फंड में हमें और भी शानदार ग्रोथ मिल सकती है।
यहाँ पर फंड के अंदर SIP में आप कम से कम एक सौ पचास रुपये मंथली से भी निवेश कर सकते हैं, अगर आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं है तब भी। और बाद में अगर आप इसे बढ़ाना चाहते हैं तो टॉप अप ऑप्शन से आप बाद में भी इसे बढ़ा सकते हैं। दोस्तों फंड के अंदर अगर हम एक्सपेंस रेशियो खर्चे की भी बात कर लें तो ये भी कैटेगरी के हिसाब से फंड का खर्चा काफ़ी कम है, 0.31% का। लेकिन अगर आप पैसे निवेश कर रहे हैं, 90 दिन से पहले आपने जितने पैसे निवेश किए उसे निकालते हैं आप, तो आपको 1% एग्जिट लोड चार्ज देना होता है। और म्यूचुअल फंड के अंदर अभी अब टैक्स थोड़ा सा बढ़ चुका है, अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए निवेश कर रहे हैं तो अब आपको एल टी सी जी टैक्स 12.5% का देना होगा। दोस्तों फंड मैनेजमेंट टीम की बात की जाए तो शैलेश जैन 2022 से फंड को मैनेज कर रहे हैं। दोस्तों टाटा म्यूचुअल फंड हाउस की हम बात करते हैं तो यहाँ पर रैंक एसेट के हिसाब से 14 नंबर पर है। फंड हाउस के पास 1,60,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा का यूएमबी है। और दोस्तों टाटा एमसी काफ़ी पुराना एमसी है, म्यूचुअल फंड्स के अंदर काफ़ी टाइम से यहाँ पर लोग पैसे को निवेश कर रहे हैं। दोस्तों इस म्यूचुअल फंड प्लान के अंदर अगर हम SIP के थ्रू भी 3000 रुपये निवेश करते हैं और हमारा टारगेट अगले कुछ सालों में एक बड़े फंड बनाने का है तो उस टारगेट को भी हम आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं। यहाँ पर शॉर्ट टर्म में आपको थोड़ा बहुत करेक्शन मिल सकता है, लेकिन अगर आपका टारगेट लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का है तो यहाँ से आप एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।